हेलो फ्रेंड, study Adda के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज जो है हम polity के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। हम जो है संविधान के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे जो कि SSC mts के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, SSC cgl के एग्जाम में भी आ सकता है, एसएससी से रिलेटेड किसी भी एग्जाम में आ सकता है। तो ये पार्ट वन है। ऐसे ही कई पार्ट आपको मिलते रहेंगे। मैं कोशिश करूंगा तीस अप्रैल तक ज्यादा से ज्यादा पार्ट ले आ सकूं, लेकिन उसके बाद भी ये चीज कंटिन्यू रहेगा। तो अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके प्लेलिस्ट जरूर चेक करें। प्लेलिस्ट में बहुत सारी ऐसी वीडियो हैं जो आपके काम की हो सकती हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आप SSC mts की तैयारी कर रहे हैं तो जो भी हमारे सीएचएसएल के वीडियो हैं, जो भी मैंने सीएचएसएल का रिव्यू किया है, SSC mts के लिए मैथ का बहुत सारे मॉक टेस्ट हैं, सब प्रीवियस ईयर जितना पेपर है वो सब सॉल्व हो चुका है, मैथ, जीएस और इंग्लिश का, तो वो सब आप जो, आप जो है प्लेलिस्ट में जाके पा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है उपराष्ट्रपति, द वाइस प्रेसिडेंट इज. पूछा गया क्वेश्चन में कि जो उपराष्ट्रपति होता है क्या होता है, लोकसभा का सदस्य होता है, राज्यसभा का होता है, किसी भी सदन का सदस्य होता है या किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता है। तो देखिए उपराष्ट्रपति के बारे में, वाइस प्रेसिडेंट के बारे में किस आर्टिकल में जिक्र किया गया है, आर्टिकल 66। आज मैं शाम तक आपको एक वीडियो लेक्चर दे दूंगा जिससे मैं आपको बता दूंगा कैसे आप गेस कर सकते हो। अगर आपको नहीं पता, आपको मान लीजिए कोई भी आर्टिकल नहीं याद है, तब भी आप गेस कर सकते हैं कि इसके बारे में इन्हीं आर्टिकल के बीच में बोला गया होगा। तो वो शाम तक मैं वीडियो दे दूंगा। तो आर्टिकल 66 के अनुसार क्या है, उपराष्ट्रपति के बारे में बताया गया है। इसमें बोला गया है कि जो उपराष्ट्रपति है वो संसद के किसी सदन का या किसी राज्य के विधानमंडल के किसी सदन का सदस्य नहीं होगा। मतलब संसद का तो सदन, संसद के स-, संसद मतलब कि संसद के किसी सदन का तो वो सदस्य होगा नहीं, लेकिन राज्य के विधानमंडल के भी किसी सदन का सदस्य नहीं होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 किस पर आधारित था? देखिए भारत अधिनियम 1935 क्या था? भारत अधिनियम 1935 में जो है प्रांतीय द्विशासन को समाप्त कर दिया गया था, जो कि द्वैध शासन था वो पूरी तरह से समाप्त कर दिया गया था। और ये साइमन कमीशन के बातों पे बेस था, मीन्स साइमन आयोग की अनुशंसा का पालन कर रहा था। किसका? साइमन आयोग या साइमन कमीशन। तो हमारा आंसर वन होगा, साइमन कमीशन। इन्होंने क्या कहा था? इन्होंने कहा था कि जो प्रांत हैं या जो राज्य हैं, पहले तो प्रांत होते थे, राज्य नहीं होते थे, तो जो प्रांत है उसमें पूरी तरह से जिम्मेदार सरकार का प्रस्ताव लाया था 1935 एक्ट के अधिनियम के तहत। तो जब उन्होंने जिम्मेदार सरकार का प्रस्ताव लाया था तो जो द्वैत शासन था उसको पूरी तरह से क्या कर दिया गया था, समाप्त कर दिया। तो ये था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के बारे में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। केंद्रीय मंत्रिमंडल में मंत्रिमंडल सदस्य का पद निम्नलिखित में से किसको मिलता है? देखिए क्वेश्चन पूछा है, who of the following enjoy the rank of cabinet minister in union cabinet. और तो इसका आंसर होगा deputy chairman of planning commission. योजना आयोग के उपाध्यक्ष को जो है डिप्टी चेयरमैन का पद मिलता था। देखिए अब तो योजना आयोग पूरी तरह से खत्म हो चुका है, लेकिन जब ये था तब इसमें क्या था आपकी, इसमें जो प्रधानमंत्री इसके जो है पदेन अध्यक्ष होते थे, एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होते थे, लेकिन योजना आयोग में एक उपाध्यक्ष भी होता था जो सारा काम तो उपाध्यक्ष, उपाध्यक्ष ही करता था, सिर्फ प्रधानमंत्री एक एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होते, मतलब एक नाम के चेयरमैन रहते थे, तो सब काम कौन करता था, योजना आयोग का उपाध्यक्ष। तो उसको जो है यूनियन कैबिनेट की रैंकिंग दी गई थी। तो लेकिन अब तो योजना आयोग खत्म हो गया, अब उसके जगह कौन सा नीति आयोग आ गया है। तो इसका आंसर क्या होगा, deputy chairman of planning commission. देखिए राष्ट्रपति के पद की रिक्त अवश्य भरनी होती है कितने टाइम के भीतर, ये क्वेश्चन बहुत बार आता है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है। तो क्या होता है, संविधान, संविधान के अनुच्छेद 56 के अनुसार, किसके अनुसार, आर्टिकल 56 के अनुसार अगर राष्ट्रपति की मृत्यु, पद त्याग या पद से हटाए जाने या अन्य कारणों से हुई उसके पद में रिक्त को भरने के लिए निर्वाचन रिक्त होने की तारीख के पश्चात, देखिए आर्टिकल 56 क्या कहता है, अगर किसी कारणवश जो है राष्ट्रपति का पद खाली होता है, मृत्यु, पद त्याग या किसी भी कारणवश, तो छह मास के अंदर, छह महीने के अंदर उसे भर देना चाहिए। तो इसका आंसर क्या होगा, 6 मंथ। ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, देखने में बहुत बड़ा क्वेश्चन लग रहा है ये। क्या क्वेश्चन है, संसद के सदनों के अवधि काल के संदर्भ में असत्य कथन बताइए। अच्छा, राज्यसभा को भंग नहीं किया जा सकता, क्या पूछा है, असत्य कथन। तो ये सत्य है कि राज्यसभा को भंग नहीं किया जा सकता। राज्यसभा के 1/3 सदस्य प्रत्येक 2 वर्ष की समाप्ति पर अवकाश प्राप्त करेंगे, ये भी बात सही है कि वो 2 वर्ष के समाप्ति पर चेंज होते हैं। जहां आपातकाल की उद्घोषणा के बाद संविधान में वर्णित अधिकतम काल तक आपातकाल लागू है एवं आपातकाल की अवधि खत्म हो गई हो तो लोकसभा का कार्यकाल 1 वर्ष बढ़ाया जा सकता है, लेकिन इससे परे नहीं। देखिए इस पे बाद में चर्चा करेंगे, आगे चलते हैं। लोकसभा जब तक पहले भंग न कर दी जाए अपनी पहली बैठक की नियत तारीख से 5 साल तक चलेगी, ये भी बात सही है। देखिए फ्रेंड, इस क्वेश्चन में एक एक लाइन आपको मैं समझाता हूं। जहां आपातकाल की उद्घोषणा के बाद संविधान में वर्णित अधिकतम काल तक आपातकाल लागू है एवं आपातकाल की अवधि खत्म हो गई है तो लोकसभा का कार्यकाल एक वर्ष बढ़ाया जा सकता है। यहां तक तो लाइन एकदम सही है, लेकिन लेकिन इससे परे नहीं, ये लाइन गलत है, क्योंकि एक साल बढ़ाने के बाद आप फिर एक साल के लिए बढ़ा सकते हैं। 1976 में यही किया गया था कि लोकसभा का कार्यकाल दो बार एक एक साल के लिए बढ़ाया गया था। तो हमारा गलत क्या है? ऑप्शन नंबर थ्री जो है हमारा गलत है, मतलब यही सही होगा क्योंकि असत्य कथन पूछा है। अगले क्वेश्चन पे चले। राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? देखिए राज्यसभा का एक्स ऑफिशियो चेयरमैन जो है कौन होता है? उपराष्ट्रपति। भारत का वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया होता है। आर्टिकल 64 के अनुसार जो है उपराष्ट्रपति का उपराष्ट्रपति के बारे में बताया गया है। और ये राज्यसभा का क्या होता है? पदेन सभापति या एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होता है। ये क्या करता है? ये राज्यसभा की कार्रवाई के संचालन तथा सदन के अनुशासन बनाए रखने के लिए उत्तरदायी है। ये जो है सभापति जो जो नए सदस्य आते हैं उनको शपथ भी दिलाते हैं राज्यसभा के अंदर। तो इसका आंसर क्या होगा? भारत का उपराष्ट्रपति। राष्ट्रपति के अध्यादेश के समय तक प्रभावित होता है, मतलब कितने टाइम तक राष्ट्रपति का अध्यादेश जो है प्रभावित होता है। तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 123 के अनुसार, 133 के अनुसार, 123 के अनुसार संसद के अवकाश के दौरान अगर संसद में अवकाश चल रहा है तो उस समय कोई अध्यादेश लाना है तो उसकी शक्ति जो है किसके पास है? राष्ट्रपति के पास है। और संसद के अनुमोदन के बिना अध्यादेश अधिकतम छह महीने और छह सप्ताह के लिए प्रभावी रह सकता है। तो इसका आंसर क्या होगा? फॉर सिक्स मंथ। तो ये पार्ट वन था जो polity के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते थे। और मैं आज शाम तक जो है आप लोग को कुछ polity के इंपॉर्टेंट वीडियो दे दूंगा, जिसको एक बार देख जरूर लीजिएगा। उस पहला वीडियो जो रहेगा उसको आप देखने के बाद, वो शेड्यूल का वीडियो रहेगा, लेकिन उसको आप देखने के बाद आप गेस कर सकते हो कि इनके बारे में किस आर्टिकल से किस आर्टिकल के बीच में होगा। तो थैंक यू फ्रेंड।